दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप WhatsApp par bina number save किए अपने फ़ोन में किसी को मैसेज कैसे कर सकते हैं। जनरली आपको अगर किसी नए नंबर से नए नंबर पर मैसेज करना होता है तो आप उसको अपने फ़ोन में किसी नाम से सेव करते हैं और उसके बाद उस पर मैसेज करते हैं। तो बिना सेव किए कैसे मैसेज करेंगे, इसके लिए आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप सबसे पहले ओपन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन करेंगे तो अब आपको किसी की एक चैट खोल लेनी है, कोई भी, ठीक है, कहीं पर भी। जैसे फॉर एग्जांपल हम इस पर क्लिक कर लेते हैं, ओके। यहाँ पर अब आपको करना क्या है, वो नंबर जिस भी नंबर पर आपको मैसेज भेजना है बिना सेव किए, वो नंबर यहाँ पर आप टाइप कर दीजिए और नंबर टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप सेंड करेंगे तो यहाँ पे इस टाइप से नंबर जो है हाइपरलिंक टाइप से हो जाएगा। आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आपको इस टाइप से पॉपअप दिखा देगा, this phone number is on WhatsApp, chat with का एक ऑप्शन दिखाएगा, यहाँ पे नंबर लिखा होगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस टाइप से पॉप मतलब जो है चैट बॉक्स खुल जाएगा और यहाँ पर अब आप उसको क्या मैसेज कर सकते हैं यहाँ पे बिना सेव किए उस नंबर को। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।